और प्रभु जी जैसे अपन को पता है कि आजकल एम्बिशंस एंड गोल्स की वजह से अपन स्टेप्स उठाते हैं तो क्या वो पढ़ाई में सोचना समझना सही है? जैसे अपन को अ, मैं पढ़ाई ये सोच के कर सकता हूँ कि बहुत पैसा कमाना है या फिर ऐसा सोच के कर सकता हूँ पैसा कमा के सामाजिक सेवा करनी है या तो आप मेरे को कृपया करके बताइए कि कौन सा सही रहेगा जो बैलेंस रखे।
हरे कृष्णा। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि हमारा पढ़ाई जो है और भक्ति जो हम साधना कर रहे हैं उसको कैसे बैलेंस करेंगे। साथ साथ में इच्छा भी है और हमको मालूम भी है ये सारी चीज़ जो है ये तीन गुण के अंदर है, तो क्या करूँ। तो सभी भक्तों जो है आ, हमको ये समझना चाहिए कि जितना भी हम आम, दुनिया में जैसे अच्छा पढ़ाई किया या अच्छा जॉब मिला या अच्छा कर रहे हैं, ये बाकी लोग जो अभक्त हैं जब ये वो लोग देखेंगे वो लोग भी प्रेरणा मिलते हैं। तो वो लोग ऐसा कहते हैं कि देख वो भक्ति कर कर के भी अच्छा पढ़ाई अच्छा मार्क्स मिला। तो पढ़ाई करते समय जितना हो सकते हमको ध्यान होना चाहिए, फोकस होना चाहिए। हाँ, और लेकिन साथ साथ में ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि अगर मार्क्स नहीं मिला या कुछ नहीं मिला या निराश नहीं होना चाहिए ना। हम मार्क्स के लिए प्रार्थना करना चाहिए, वो भी मतलब भगवान पता है, भगवान जानते हैं कैसे क्या कितना देंगे कैसे देंगे। तो ऐसा नहीं कि भी हम भी मतलब ही बन जाते हैं, भगवान प्लीज़ मुझे हाई मार्क्स ही देते हैं, हाई मार्क्स नहीं दूंगा तो मैं भक्ति नहीं करूंगा, मैं जप नहीं करूंगा, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो एक बार श्रील प्रभुपाद शिष्य को कहते हैं कि जब भी आप जॉब में हैं तो कर्मी से ज़्यादा आपको काम करना चाहिए, मतलब इतना तीव्र काम है, इतना फोकस्ड काम है, तो ऐसा लगना चाहिए कि वाह ये तो आदमी तो पूरा मग्न है काम के ऊपर। और जब भी आप घर पे आए हैं और भक्ति में कर रहे हैं तो उसमें भी इंटेंसिटी बहुत बड़ा होना चाहिए। हाँ? श्री चैतन्य महाप्रभु यही एडवाइस दिया था रघुनाथ दास गोस्वामी को कि बाहर का दृष्टि जो है एक पाउंड्स एंड शीलिंग मैन, और पैसा पैसाधारी आदमी जैसे हैं, एक्ट करो, अंदर जो है हमेशा राधा कृष्णा को चिंतन कीजिए। This is a beautiful art of work. ये काम करने का तरीका है, एक कला है कि बाहर का दृष्टि से हम इतना लग रहा है कि बहुत दुनियावी है, बहुत दुनियादारी है, लेकिन अंदर के हम समझ जाते कि ये चीज़ जो है ये नश्वर है, टिकने वाले नहीं है। फिर अगर टिकने वाले नहीं तो क्यों करना चाहिए? क्योंकि ये अच्छा एग्जाम्पल, अच्छा स्टैंडर्ड सेट करके सब सभी बाकी लोगों को। जैसे इंडिया में काफ़ी जो भक्त लोग हैं, काफ़ी लोग अच्छे से पढ़ाई लिखे हैं, तो पढ़ाई लिखे होने के कारण उनका अच्छा पद भी मिला सोसाइटी में, और उस साथ साथ में अच्छा जो गृहस्थ हैं वो अच्छा भी कमाते हैं, और साथ साथ में एक अच्छा रेपुटेशन है, तो बाकी लोग भी प्रेरणा मिलते हैं जी वाह ऐसे ऐसे भक्त मुझे भी बनना चाहते हैं।
सो ये इम्पोर्टेंट है, जितना हो सकते राइट माइंडसेट रखने का मतलब ये कि कि मैं जो पढ़ाई कर रहा हूँ भी ये भी कृष्ण भक्ति के लिए ही है कि आगे जाके भक्ति मार्ग में, इस्कॉन में, बक-, अ, कृष्ण का शिष्य जो है सब लोग देखेंगे तो मतलब यशस्वी होना चाहिए, क्योंकि हमारा सक्सेस जो भी हम कर रहे हैं वो कृष्णा के ऊपर रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, है कि नहीं, है ना। और फिर लास्ट में एक और प्रश्न पूछा था, मतलब प्रश्न नहीं लेकिन ऐसा कहते हैं, स्टेटमेंट है कि मुझे ज़्यादा पैसा कमाने का ताकि मैं सेवा कर सकते हैं। तो ये याद करना चाहिए कि सेवा जो है एक भावना है। हाँ, सेवा कुछ चीज़ आश्रित नहीं है, कुछ चीज़ डिपेंड नहीं है, निर्भर नहीं है। जैसे हम सोचे कि पैसा है तब सेवा कर सकूं, पैसा नहीं तो सेवा नहीं कर सकें, ऐसा नहीं है। ओके, सेवा जो है भले कोई, अम, दरिद्र या पुअर है या कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई भी जो भी है, उसका कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर सेवा भावना है, आपका जेब में भले पैसा नहीं भी, कैसे ना कैसे आप सेवा करेंगे। So it's not matter of money. ऐसा सोचो मत ज़्यादा पैसा मिलेगा तो तब मैं सेवा करूँगा, नहीं। कोई है इच्छा सेवा करने के लिए, भले उसके पास पैसा है, वक्त है या कोई कुछ भी है, वो करेंगे ही। सो ऐसा सोचो मत जब भी पैसा कमाऊंगा तब मैं सेवा करूंगा, तब मैं सेवा कर पाया, नहीं। सेवा एक भावना है, सेवा अभी भी कर सकते हैं। हाँ? ऐसा सोचो मत प्रभु नेक्स्ट टाइम में और अच्छा सेवा करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, अभी भी अच्छा सेवा कर सकते हैं। सो फिर मनी डज नॉट मैटर. अगर भगवान देंगे हमको हमारा कर्मा के अनुसार या भगवान का इच्छा के अनुसार भगवान दे देंगे, तो जितना मिलेगा उतना हम यूज़ करेंगे। सो, ऐसा कुछ रीज़न नहीं है कि मैं नहीं, भक्ति नहीं कर पाया अभी, नहीं, सब लोग हमेशा भक्ति कर सकते हैं। और अगर भगवान ज़्यादा देंगे तो हम ज़्यादा करेंगे, भगवान नहीं देंगे फिर भी हम करेंगे, हम प्रयास करेंगे। Okay, the intention to serve, जो सेवा करने का नियत है, सेवा करने का उत्सुक है, वो हमेशा होना चाहिए। ओके, हरे कृष्णा।